हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू इंडियन स्टडी इंडियन स्टडी पर आपका स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग लिए हिंदी का टेस्ट लेकर कर आया हूँ जो कि आपके आने वाले एक्जाम UPSI के लिए बहुत ही जादा इंपोटेंट है वीडियो क एंड तिले जरूर देखिएगा क्योंकि लाश्ट में मैं आपसे कोसंस भी पूछूंगा और उसका अंसर आपको कमेंड बॉक्स में बताना होगा साथी साथ इस वीडियो की पीडिये डिस्क्रिप्सन में टेलेगराम चैनल का लिंग दिये हुए वहां से आप राप्ती कर सकते हैं पहला कोसंस चीनी मदरासी बिहारी आदी सब्द कौन सा विसेशन है जली बताईए चीनी मदरासी और बिहारी ये किस प्रकार के देखो चीनी लोग चीन में रहते होंगे मदरासी लोग मदरासी में बिहारी लोग बिहार में तो ये स्तान बोदक विसेशन है सर पाई का पाल बनाना निम्लिकत मेंसे इस लोकुत्ती का अर्थ क्या है तो इस लोकुत्ती का सही अर्थ क्या हो जाएगा छोटी सी बात का बतंगड बनाना तीसरा आपसंस करेक्ट निम्लिकत मेंसे किस बाग में तरूटी है कुछ दरवारी बीरवल को मुसीवत में फसाने के तरीके सोसते रहते हैं तो किस बाग में तुरूटी है तो सही आंसर हो जाएगा बीरवल को मुसीवत तीसरा option जो है वो आपका विल्कुल क्या हो जाएगा correct हो जाएगा मुसीवत जो है वो गलत लिखा होगा है चौता उप्सन्स करेक्ट कानन भी होता है बन भी होता है तो चौता उप्सन्स फिलाल करेक्ट होगा सुयस का परहएवाची सब्द बताईए कि सुयस का परहएवाची सब्द क्या होगा तो सोयस का परियावाची सब दो जाएगा सुकीरती पहला options correct नेक्स्ट कोस्टन से आई ऐसी अदबोत बेला ना रो सका ना बहस सका दोहे में कौन सा लंकार हैं तो इस दोहे में कौन सा लंकार हैं ब्रोदा वास लंकार जहां देखो ना रो सका ना हस सका एक दूसरे के विपरीद बात है तो यहाँ पर बुरोधा वसलंकार होगा नेक्स्ट कोस्टन से आपका यह रास्ता दुरगम है साबदानी पूरवक चलें वाक की दिये गई तुरूटी का उचित रूप पहचानी है तो सही आंसर हो जाएका आपका ओपसन नमबर यह दुरगम जो है वो गलत लिखा हुआ है इस प्रकार से लिखा जाता है दुरगम पहला ओपसन गरेक्ट आदा तीतर आदा बटेर इस मौबरे का सहीरत क्या है बेमेल चीजों का मिसरन तीसरों गरेक्ट next questions start करने से पहले मैं आपको बता दूँ दोस्तों अगर आप UP TED की तयारी कर रहा है और चाहते हैं कि UP TED के exam में 130 प्लस नंबर आए तो आप लोगों को ये book purchase करना पड़े है क्योंकि चक्सू publication आप लोगों के लिए ये best book लेकर के आया है इस book को बिलकुल UP TED का जो slayvars है उसी के अनुसार तयार किया गया है 3000 से ज़्यादा आपको questions देखने को मिल जाएंगे UP TED का जो part किरम है जो slayvars है उसी के अनुसार इस book को तयार किया गया है और 200 paper हैं last year के जिससे आपको ये idea मिल जाएगा कि इस book में जो material है वो आपके लिए useful है के नहीं क्योंकि इस book को बिलकुल हुबा हुँ उसी तरीके से तयार किया गया है जैसा कि आपके exam UP TED में पूछा जाता है तो ये UP TED exam के लिए best book है पूरे market में इससे अच्छी आपको book देखने को नहीं मिलेंगे ये मेरा आपसे वादा है ठीक है और सबसे अच्छी बात क्या है देख लिए दोस्तों जो आपका UP TED का slivers है जिसमें वाल विकास सिक्छन विदिया उसके बाद हिंदी इंगलिस फिर उसके बाद आपका जो भी जी के है सारा कुछ जो है या गड़त है यहाँ पर आपको बता दिया गया है बिल्कुल पूरा विसे सूची में बता दिया गया है फिर इसी के अनुसार आपको पूरा book जो है वो तयार की गई है ठीक है और एक चीज मैं आपको और बता दू यूपी TED की तयारी करने के बाद इस book क के बाद आपको अगर practice भी करना है तो चक्सू publication की practice session वाली book भी आती है जिसमें 15 practice set है और 5 previous year के sold paper भी है तो यहां से आपकी तयारी जो है वो और बेतर हो सकेगी समझ रहे इस study guide book से आप लोगों की तयारी होगी यूपी TED की जो की यूपी TED के लिए best book है और यूपी TED एगर यूपी TED exam के अगर आप practice करना चाते हैं तो यह practice book भी आती है तो यहां से भी आप इससे आप practice कर सकते हैं दोनों ही book के link आपको description में मिल जाएंगे या आप offline market जो है वो purchase कर सकते हैं या तो online purchase कर लीजिए जो की description में link दिया हुआ है या इनके खुद official website है वहां सर पे जाकर पर्चेस कर सकते हैं या offline market से भी जाकर के purchase कर सकते हैं description में आपको link मिल जाएंगे ठीक है आपके सामने मदूसाला के रचनाकार कौन है simple और important questions आराम से बता सकते तो मदूसाला के रचनाकार है आपके हरीवंस राय बच्चन भूडोल का अर्थ क्या होता है जल्दी बताओ भूडोल का अर्थ क्या होता है तो भूडोल का अर्थ होता है आपका सुमेरन दूसरा options नहीं भूडोल का अर्थ हो जाएगा जल्जला सुमेरन नहीं भई जल्जला क्या होगा सर जल्जला पहला options correct ठीक है तो यहाँ पर पहला options correct होगा भूडोल का अर्थ होता है जल्जला काट होना इस मुहाबरी का सेयर्थ क्या है काट होना इस मुहाबरी का सेयर्थ क्या है तो सही अंसर हो जाएगा आपका इस्तब्द होना दूसरा option is correct दिये गए बिकल्पों में से रिक्स्तिस्तान की पूरती करना है मैं अध्यक्ष फिलिंदा ब्लेंक्स अपने निर्णे पर पुनर विचान करने फिलिंदा ब्लेंक्स निवेधन करता हूँ मैं अध्यक्ष को अपने निर्णे पर पुनर विचान करने के लिए निवेधन करता हूँ तो यहाँ पर को और के लिए आएगा तो यानि कि इस questions का कौन सा पुनरवचन करने का का भी आ सकता भी या पुनरवचन करने का निवेधन करता हूँ तो का भी आ सकता है कि ये लिए दिया निगे तो का आपका विल्कुल सही answer होगा तीसरा options correct चरणा कमल बंदो अरी राई में कौन सा अलंकार है अब ये तो इतना प्रख्यात होगा कि का बता है रूपक अलंकार होगा दूसरा options correct आयते हरी बजन को उटन लगी का पास इस लोकुत्ती का सही अर्थ क्या है तो इस लोकुत्ती का सही अर्थ है उच्छ लक्छ लेकर चलना और निमनकार करना पहला options correct सौमेता की नारी का सच्चा फिलिंदबलेंग्स है सौमेता ही नारी का सच्चा स्रंगार है पहला ये options correct वही रिक्स्तेस्तान की पूर्ती करना है देख लीजिए रोहन ने समाज कलन्याण कार में फिलिंदबलेंग्स योगदान दिया किन्तु कुछ लोगों को इस तत्व पर फिलिंदबलेंग्स था रोहन ने समाज कलन्याण पर भरपूर योगदान दिया किन्तु कुछ लोगों पर इस तत्व पर संदे था पहला ही options यहां पर आपका बिलिंदबलेंग्स होगा किस वर्से से लेखाक और उसकी किर्थी के लिए साहे तकाद्मी पर उसकार सम्मानित करना आरा मुगा किस वर्से से स्टर्ड किया गया तो सही आंसर हो जाएगा आपका सन 1955 से दूसरा options बिलेग्रों correct वही रिक्तिस्तान के पूरती करना है बहुत आते हैं यह questions उठा करके देखने लास्ट एर के पेपर समझ में आ जाएगा तो सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आएगा आपका मैं मैं ऐसा व्यक्ति नहीं हूँ जो आपको अधिकार पूर्वा कह सकूँ तो यहाँ पर मैं और जो आएगा जो की दूसरे options में दिया दूसरा options correct सतसाही के लेखा कौन है बड़िया questions सतसाही के लेखा कौन है तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा सर सतसाही के जो लेखा के उनका नाम है option number A बहारी परसाद 24 पहला यह options correct सबह में चडिया चहचाने लगती है इस वाग में परियुक्त काल पेचानी है इस वाग में परियुक्त काल कौन सा है तो सही आंसर हो जाएगा आपका समान ने बरत्मान काल पहला options correct सजना है मुझे सजना के लिए किस अलंकार का प्रियोग हुआ है बहुत बढ़िया जब एक सब्द की आवरती एक सेधिक बार आती है और दोनों ही जगे अर्थ लग लग होते हैं तो वहाँ पर आपका यमक अलंकार होता है सजना है मुझे सजना के लिए काली गटा का गमंड गटा उसके बाद तीन भी रखाती थी वो तीन भी रखाती है कनक अनक तैसोगनी ये सबी जो उधारने यमक अलंकार की है चीर सब्द का समानारती सब्द आपको बताना है कि चीर सब्द का समानारती सब्द क्या होगा तो चीर सब्द का समनार्थी सब्द होगा आपका वस्तर दूसरा options correct उस डाली पर एक तोता बेठा है प्रियुकत काल पेचाने है कि इसमें कौन सा काल है तो यहां पर आपका पूर्ण वर्तमन काल है च होता options correct next questions आपके सामने समाचार का बहुबचन दिये गए बिकल्पों में से क्या होगा तो समाचार का जो बहुबचन होगा वो आपका समाचार ही होगा कुछ सब्द ऐसे होते हैं जिनका बहुबचन वही होता है जैसे हस्ताक्षर, दरसन, बाल और पती, समाचार इनका बहुबचन यही होता है अती विरस्टी का बिलोम सब्द क्या होगा यह कोशन्स पूछा जा चुका है तो अती विरस्टी का जो बिलोम सब्द होगा वे होगा आपका अना बिरस्टी आने वाला च्ण लाल नजर आता है च्ण सब्द का आपको बचन बताना है कि किस बचन का यह सब्द है च्ण तो यह एक बचन सब्द है, चौधा उप्सन्स करेक्ट राम राज, मैं अभी पिरजा दुखी थी पिरजा का आपको बहुबचन बताना है कि पिरजा का बहुबचन क्या होगा तो पिरजा का बहुबचन क्या हो जाएगा सर पिरजा का जो बहुबचन हो जाएगा वह हो जाएगा आपका पिरजा जन यानि कि चौता ओप्सन्स करेक्ट चारू चर्की चंचर किलने खेल रही है जल्थल में आपको बताना है के यहाँ पर चाओ और ला की आवरती देखो बता भी दिया बार बार आ रही तो जहाँ एक वड़की आवरती बार बार आती है तो वहाँ कौन सा लंकार होता है अनुपरा सा लंकार पहलाई उप्संस करेक्ट अरणे रोधन मौाबरे का सही अर्थ क्या है अरणे रोधन मौाबरे का सही अर्थ क्या है तो सही आंसर हो जाएगा आपका निरर्थक पहलाई उप्संस करेक्ट वसूदा सब्दकार्थ बताईए कि वसूदा सब्द का अर्थ क्या होता है तो वसूदा सब्द का अर्थ क्या होता है सर धर्ती पहलाई उप्सन्स करेक्ट चावर्ग द्वनिया किस वर्ग में आती है जल्दी बताओ या चावर्ग पूरा कहां से बोला जाता है दियेगा विकलपों में से स्ट्री लिंग सब्द कौन सा है जल्दी बताओ इस्ट्री लिंग सब्द है तीसरा option is correct दियेगा वाक्यों में से सही का चेंड कीजिए और इस्तितान की पूर्ती करें फिरिंदा बलेंक्स विवायत जोड़े बड़ी कलपनाओं के साथ अपना नया जीवन आरम करते हैं जल्दी बताइए तो सही आंसर हो जाएगा अधिकांस विवाइक जोड़े बड़ी कलपनाओं के साथ अपना जीवन आरम करते हैं दूसरा options correct मेला आचल के रचनाकार कौन है बड़ी है important questions जली बताइए और पूछा भी जा चुका है तो मेला आचल के रचनाकार कौन है सही आंसर हो जाएगा आपका फड़ी सवर नात रेनू तीसरा options correct और last questions दिये गए बिकलपों मेंसे तत्तम सब्द jest का तदबाव क्या होगा jest का आपको तदबाव बताना है तो इस questions का अंसर आप मुझे comment box में बताएंगे तो दोस्तो ये थे आपके 40-40 important questions जो कि आपके आने वाले exam UPSI के लिए बहुत ही जादा important है वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो झालर आपको में बता है